दोस्तों नमस्कार, Bhartiya Rail Yatri चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये रहा हाजीपुर। यहाँ पे आप हाजीपुर जंक्शन देख पा रहे होंगे। यहाँ पे है घोसवर जंक्शन, जहाँ से वैशाली के लिए रेल लाइन निकलती है लालगंज पकड़ी होते हुए, और यहाँ पे है वैशाली। तो हाजीपुर सुगौली का जो रेल खंड है, इसको लेकर के एक बहुत ही अच्छी खबर आ रही है। अच्छी खबर ये है कि अभी वर्तमान में एक पैसेंजर ट्रेन चलती है सोनपुर से वैशाली तक। इस ट्रेन का एक्सटेंशन 25 जनवरी, मतलब आज के बाद से ही पारू तक करने का फैसला कर दिया गया है। अब ये ट्रेन पारू खास तक जाएगी। तो ये जो हाजीपुर सुगौली का रेलखंड है, आ, वा, वास्तविक तौर पे तो ये अब जो है पारू से केवल सुगौली तक रह गया, क्योंकि जो वैशाली से आगे बढ़ने पे जो आपको यहाँ पे सरैया जंक्शन दिखता है, जहाँ पर से चार रेल रूट आपको देखने को मिलती है, उसके आगे आपको देखने को मिलता है पारू। पारू का आगे देखने को मिलता है देवरिया। ये देवरिया बिहार वाला देवरिया है, पूर्वांचल वाला देवरिया नहीं जो यूपी में है, वो तो बहुत ही पूर्वांचल आप जानते होंगे, बहुत ही घटिया गरीब क्षेत्र है। साहेबगंज के आगे फिर सिसवा और फिर अरेगंज और अरेराज, हरसिद्धि और फिर सुगौली में जा कर के ये रेल लाइन मिल जाती है बेतिया की ओर। तो इसी अपडेट में एक मैं आपको बात बताऊंगा कि जो सरैया जंक्शन है, ये तो मोतिहारी के लोगों को भी फ़ायदा देगा, मुजफ्फरपुर के लोगों को भी रेल कनेक्टिविटी बढ़ेगी, छपरा के लोगों को भी, all in all Hajipur, Vaishali सभी जगह के लोगों का जो डिस्टेंस है राजधानी पटना से वो कम होने के लिए जा रहा है। तो ये जो रेल रूट है जिसमें मैंने आपको सब कुछ बताया, इम्पोर्टेंस भी बता दिया मैंने, अब मैं इसका आपको जो अपडेट है वो बताता हूँ। दोस्तों जो अपडेट है वो E T V Bharat national news से मैं आपको दे रहा हूँ, और इसमें आप देख पा रहे होंगे यहाँ लिखा हुआ है पारू स्टेशन तक होगा विस्तार, इसमें सब कुछ आगे लिखा हुआ है, तो आप देख पा रहे होंगे इसमें लिखा हुआ है, और ये अपडेट भी 22 जनवरी का ही है। मुजफ्फरपुर के साठ हज़ार की आबादी को मिलेगी ट्रेन सुविधा, आज़ादी से लेकर अब तक थे वंचित। इसमें दोस्तों आगे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे लिखा है कि बिहार के मुजफ्फरपुर ज़िले के सरैया और पारू प्रखंड के साठ हज़ार की आबादी को रेलवे ने एक बड़ी खुशखबरी दी है। रेलवे की तरफ से दो स्टेशनों को आम लोगों के लिए खोलने का फैसला लिया गया है। 25 जनवरी के बाद से ही रेलवे दोनों स्टेशनों पर ट्रेनों का परिचालन करेगी। सरैया और पारू प्रखंड में ट्रेन परिचालन होगा। इसके मतलब इसमें लिखा है, मिली जानकारी के अनुसार मुजफ्फरपुर का सरैया और पारू प्रखंड आज़ादी के बाद से ही ट्रेन परिचालन से वंचित था। यहाँ की साठ हज़ार लोगों की आबादी को यात्रा करने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था। ऐसे में रेलवे ने 25 जनवरी के बाद से दोनों स्टेशनों का परिचालन शुरू करने का फैसला लिया है। इसके साथ ही ट्रेन संख्या zero five five one nine twenty Sonpur Vaishali Sonpur passenger train का विस्तार किया जाएगा। मोतिहारी छपरा के लोगों को मिलेगी सुविधा। वहीं हाजीपुर सुगौली रेल परियोजना के तहत रेलवे सरैया और पारू खास रेलवे स्टेशन तक परिचालन होने जा रहा है। इसके शुरू होने से सरैया व पारू प्रखंड के अलावा साहेबगंज, मोतिहारी और छपरा के लोगों से राजधानी नज़दीक हो जाएगी, उनका भी समय बचेगा। पैसेंजर ट्रेन का होगा परिचालन। बता दें कि उक्त रेलखंड पर फिलहाल पैसेंजर ट्रेन का ही परिचालन होगा। वर्तमान में इस रेलखंड पर एक जोड़ा पैसेंजर ट्रेन का परिचालन सोनपुर वैशाली तक हो रहा है। इस परियोजना के पूरा होने तक रेलवे ट्रैफिक को नियंत्रित कर रेल यातायात जारी रहेगा। दोस्तों, इसके आगे यहाँ पे देख पा रहे होंगे लिखा हुआ है पारू स्टेशन तक होगा विस्तार। 25 जनवरी के बाद इस ट्रेन का विस्तार पारू खास स्टेशन तक होगा। वैशाली से पारू खास स्टेशन की दूरी करीब 16 किलोमीटर है। वैशाली से पारू खास के बीच सरैया स्टेशन होगा। बताया जा रहा है कि आज़ादी के बाद पहली बार सरैया और पारू के बीच ट्रेन का परिचालन होगा। अब हाजीपुर सुगौली रेलखंड पर इक्यावन किलोमीटर तक परिचालन होगा। इसके आगे दोस्तों लिखा है मार्च तक साहेबगंज परिचालन की तैयारी। जानकारी हो कि पारू खास तक रेलवे ने सभी प्रकार के निर्माण को पूरा कर लिया है। अब मार्च 2024 तक देवरिया, साहेबगंज और केसरिया स्टेशन तक लाइन का निर्माण पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। वहीं आगामी वित्तीय वर्ष में सिसवा पटना से लेकर अरेराज स्टेशन तक का कार्य पूरा होगा। 25 जनवरी के बाद मतलब आज के बाद से ही परिचालन शुरू होने वाला है। इसको लेकर अधिसूचना जारी कर दी गई है। फिलहाल इस रेलखंड पर पैसेंजर ट्रेन का ही परिचालन होगा, जिससे न सिर्फ मुजफ्फरपुर वासियों को बल्कि साहेबगंज, मोतिहारी और छपरा के लोगों को भी सुविधा मिलेगी। ये जानकारी दी गई है विवेक भूषण, जो डीआरएम सोनपुर मंडल के, उनके द्वारा ये जानकारी दी गई है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर से ज़रूर इस वीडियो को लाइक करें। और जो भी लेटेस्ट अपडेट आती है हाजीपुर सुगौली रेलखंड से आगे, वो मैं आपको देता रहूँगा। और इस अपडेट में इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और जो भी आगे अपडेट इसी तरीके से आएगी वो मैं आपको देता रहूँगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपने अपना बहुमूल्य समय दिया, इसके लिए हार्दिक शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।